हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम क्रियात्मक अनुसंधान डायरी बनाना सीखेंगे। फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों में सेम फॉर्मेट रहता है, तो आप चाहे फर्स्ट ईयर में हो या फिर सेकंड ईयर में हो, इस वीडियो को देख करके अपनी क्रियात्मक अनुसंधान डायरी को आसानी से कंप्लीट कर पाएंगे। पूरे वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि कौन-कौन से बिंदुओं पर आपको क्रियात्मक अनुसंधान डायरी बनानी है, क्या-क्या टॉपिक्स आपको मेजरली डालने हैं ज़रूरी हैं और क्या-क्या सावधानियाँ आपको रखनी है। सारी बातों को लेकर के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो डीएलएड से जुड़ी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहली बात दोस्तों, आपको क्या-क्या पॉइंट्स के ऊपर ध्यान रखना है वो देखिए। प्रकरण के शीर्षक और उपशीर्षक आपको क्या-क्या डालने हैं, किन टॉपिक्स पर हमारी ये डायरी होने वाली है बेसिकली। तो पहला बिंदु आपका होगा प्रस्तावना का और समस्या का स्पष्टीकरण। कौन सी समस्या हम चूज़ कर रहे हैं, कौन सी समस्या अपने को सबसे ज़्यादा लगी विद्यार्थियों में, तो वो वाली हम चूज़ करेंगे क्रियात्मक अनुसंधान डायरी में। सबसे पहला काम। दूसरा काम होगा हमारा संभावित उसके कारण, किन कारणों से ये समस्या उत्पन्न हो रही है और क्रियात्मक अनुसंधान के बारे में बात करेंगे। तीसरा बिंदु होगा क्रियात्मक अनुसंधान के ऊपर विचार करेंगे। चौथा बिंदु होगा क्रियात्मक अनुसंधान की आवश्यकता को लेकर के बात करेंगे। पांचवें बिंदु में क्रियात्मक अनुसंधान के उद्देश्यों को स्पष्ट करेंगे। छठा जो बिंदु होगा इसमें इसके सोपानों को बात करेंगे क्रियात्मक अनुसंधान के। और सातवां बिंदु होगा जिसमें विशेषताओं को लेकर के बात करेंगे। आठवें बिंदु में परिणाम और निष्कर्ष को लेकर के बात करेंगे। और नौवें बिंदु में सुझाव देंगे कि क्या हम इसके लिए पर्याप्त सुझाव दे सकते हैं या कैसे कैसे इसमें सुधार सुधार होना संभव होगा। ये सारे हम काम करने वाले हैं नौ बिंदु। अब आपको ध्यान रखना है, डायरी कंप्लीट होने के बाद में आप पेज नंबर मेंशन कर दीजिएगा और अगर आपके ऐसा पेज लिखा हुआ है तो आप पेज नंबर इधर साइड में डाल देंगे कि कौन से पेज पर कौन कौन से टॉपिक्स हमने मेंशन किए हैं, तो वो सारा चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ये तो काम हो गया पहला पेज। अगर आपके इस तरह का पेज दिया हुआ है, अगर नहीं भी दिया हुआ है तो आप आसान सारणी है बना लीजिएगा। इसके बाद में आगे हम पहले पेज से अपनी डायरी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, कुछ कॉलेजों में जो डायरियाँ मिलती हैं उनमें आपको इस तरह से प्रस्तावना, समस्या का स्पष्टीकरण, ये कंप्यूटर प्रिंटेड इस तरह से देखने को मिलते हैं। पर कुछ कॉलेजों में सिर्फ खाली पेज ही आते हैं, तो आपको अलग कलर का पेन लेकर के फिर लिख लेना है। यहाँ पर आपको सारा कुछ ब्लैक दिख रहा है, ब्लैक लिखा हुआ, पर ब्लैक नहीं लिखना है, आप ब्लू लिख सकते हैं, रेड कलर का यूज कर सकते हैं, येलो, पिंक कलर ले सकते हैं, जो भी कलर आपको अच्छा लगे। थोड़ा सा डायरी आपकी सुंदर लगेगी। इस तरह से अलग अलग कलर आप यूज़ करेंगे तो कोशिश करिएगा अलग अलग कलर का यूज़ करने का। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले बात करते हैं प्रस्तावना में आपको एक टॉपिक चूज करना है, एक समस्या चूज करनी है। यहाँ पर लिया गया है वर्तनी संबंधित, हिंदी विषय में वर्तनी संबंधित अशुद्धियों को लेकर के बात कर रहे हैं। आप कोशिश करिएगा एक अलग टॉपिक लेने का, चाहे आप गणित का लें, अंग्रेजी का लें या फिर पर्यावरण का, कोई भी टॉपिक आप ले सकते हैं जो आपको आसान लगे और जिस पर आप लिख पाएँ। सेम टू सेम कॉपी करने के लिए इसलिए मना कर रहा हूँ क्योंकि आप जानते हैं आपकी क्लास के अधिकतर विद्यार्थी इस वीडियो को देख करके अपनी इंटर्नशिप डायरी कंप्लीट करने वाले हैं। अगर आपके कॉलेज में थोड़ी सी स्ट्रिक्ट अगर डायरियाँ चेक होती हैं तो फिर आपके दिक्कत आ सकती है कि अधिकतर विद्यार्थियों के सेम सेम सारा काम होगा। तो आपको कोशिश करनी है एक अलग टॉपिक चूज करने की जिससे आपका काम आसान हो जाए और आपका खुद का करा हुआ वहाँ पर लगे। फॉर्मेट आपको कॉपी करना है, मतलब कि जो जो मैं बातें बता रहा हूँ सेम उसी तरह से लिखना है, बट यहाँ पर चेंज कर देना है कि हिंदी विषय है तो यहाँ पर अंग्रेजी विषय डाल देंगे, वर्तनी संबंधित अशुद्धियाँ हैं तो उसकी जगह पर आप और कोई समस्या डाल देंगे। तो इस तरह से आपको थोड़ा थोड़ा चेंज करने करते रहना है जिससे आपकी डायरी चेक होने में कोई भी दिक्कत ना आए। और अगर आपकी कॉलेज में आपको पता है कि डायरियाँ चेक नहीं होने वाली है, ऐसे फॉर्मेलिटी के तौर पर ही सारा काम हो रहा है, तब तो आप सेम टू सेम कॉपी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है।
इसके बाद में देखिए दूसरा बिंदु, समस्या का स्पष्टीकरण। तो हिंदी विषय में की जाने वाली वर्तनी संबंधित अशुद्धियों को दूर करने का प्रयास हम करेंगे। अगर आप यहाँ पर और कोई बिंदु ले रहे हैं, जैसे अंग्रेजी विषय को लेकर के ले रहे हैं, तो अंग्रेजी विषय में की जाने वाली कोई और समस्या आप ले दे लेंगे कि बोलने में समस्या आ रही है अंग्रेजी या समझने में समस्या आ रही है, तो उसको दूर करने का प्रयास करना, तो इस तरह से आप लिख देंगे। इसके बाद में परिकल्पना में देखिए, कार्यकर्ता द्वारा स्वयं की कार्यप्रणाली का वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करके समस्या का समाधान करके वर्तमान क्रिया में सुधार करने की प्रक्रिया को क्रियात्मक अनुसंधान कहते हैं। परिभाषा के तौर पर यहाँ पर बात करी गई है क्रियात्मक अनुसंधान किसे कहते हैं उस बारे में। इसके बाद में अगला बिंदु आता है कार्यविधि का। कार्यविधि में आपको दो बिंदु मेजर यहाँ पर करने हैं, पॉइंट आउट, समस्याओं की पहचान करना पहला बिंदु, और दूसरा लिखना है समस्याओं को परिभाषित करने के बारे में। अगला टॉपिक आता है तत्वों का विश्लेषण के बारे में। विश्लेषण में देखिए क्रियात्मक अनुसंधान में विद्यालय की समस्याओं का विधिपूर्वक अध्ययन किया जाता है। सभी समस्याओं के ऊपर चर्चा करी जाती है, नज़रअंदाज नहीं कर सकते किसी भी समस्या को। और फिर जो समस्या आपको यहाँ पर मेजर लगे कि इस समस्या का सुधार ज़्यादा ज़रूरी है होना, तो फिर वो वाला टॉपिक आपको ले लेना है। इसके बाद में निष्कर्ष के ऊपर हम बात करते हैं। तो निष्कर्ष में देखिए, छात्रों के द्वारा की जाने वाली हिंदी विषय की अशुद्धियों को दूर करने के लिए प्रभावी रूप से सुधार किया जा सकता है। यहाँ पर स्वीकार में थोड़ी सी मिसप्रिंट यहाँ पर हुई है, तो यहाँ पर सुधार आपको डाल देना है, सुधार किया जा सकता है। सुझाव आप क्या कह देंगे, तो यदि प्रथम परिकल्पना के परीक्षण के बाद में सकारात्मक परिणाम नहीं मिलते हैं तो दूसरी, तीसरी, इसी तरह से परीक्षण किया जाता है। अलग-अलग परीक्षण हम करते रहेंगे जब तक सुधार नहीं मिलता है, और सुधार करने की कोशिश करते रहेंगे। तो इस तरह से आपको ये काम करना है। अब ये तो काम हुआ वहाँ पर जहाँ पर स्टार्टिंग के एक या दो पेज में आपके इस तरह से अगर कंप्यूटर प्रिंटेड कुछ दिए हुए हैं टॉपिक्स, तब तो आपको इस तरह से करना है। अगर नहीं दिया हुआ है कुछ भी तो फिर आपको यहाँ से करना है शुरू, और अगर दिया हुआ तो वो भी भरेंगे आप, और ये वाला भी आगे भी करेंगे, तो सेम टू सेम करेंगे इस तरह से। अगर आपके वो प्रिंटेड दिया हुआ है, अगर प्रिंटेड नहीं है, नॉर्मल सारे खाली पेज ही हैं, तब आपको यहाँ से ही शुरू करना है। प्रस्तावना सबसे पहला बिंदु आप डालेंगे, और स्टार्टिंग में आप फर्स्ट पेज पे वो सारणी बना देंगे जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी, वो सारणी बना देंगे। अगले पेज में प्रस्तावना से यहाँ से शुरू करेंगे कि दी जाने वाली हिंदी विषय में वर्तनी संबंधित अशुद्धियों को लेकर के बात हो रही है। समस्या के स्पष्टीकरण को लेकर के दूसरा बिंदु है राजकीय प्राथमिक विद्यालय। अब यहाँ पर आप वो विद्यालय लिखेंगे जिसमें आप इंटर्नशिप कर रहे हैं, उस विद्यालय का नाम लिखना है आपको। तो कक्षा पाँचवीं, आप अगर आठवीं तक की स्कूल में है तो छठी सातवीं ले लीजिएगा, अगर आप बारहवीं तक की में हैं तब भी आपको छोटी क्लासों का ही लेना है, क्योंकि आप BSTC में हैं तो फिर आठवीं तक की क्लासों का ही ले सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। बड़ी क्लास नहीं ले लेनी है, कहीं आप नौवीं या दसवीं ले लें तो आपको आठवीं तक, आठवीं से नीचे नीचे कोई भी क्लास आप ले सकते हैं। इसके विद्यार्थियों को हिंदी विषय में की जाने वाली वर्तनी संबंधित अशुद्धियाँ हो रही है, उनको दूर करने का प्रयास हम कर रहे हैं। प्रयास करना इस तरह से स्पष्टीकरण समस्या का आप दे दीजिएगा। इसके बाद में संभावित कारण आपको बताना है कि समस्या कैसे हो रही है, तो उसके संभावित कारण क्या है। अब इन कारणों को लेकर के आपको थोड़ी सी ऐसे सारणी बना करके लिखना है, जिसमें पहले तो आप कारण वाला टॉपिक डालेंगे और फिर साक्ष्य डालेंगे। पहला बिंदु इसमें देखिए, छात्रों द्वारा हिंदी विषय में लिखित कार्य में लापरवाही करी जा रही है और इसका साक्ष्य क्या है, अभ्यास पुस्तिका का अवलोकन किया गया तब ये जो है लापरवाही पाई गई।
और दूसरा बिंदु, छात्रों में शब्द पहचान की योग्यता में कमी को लेकर के बात है और इसका साक्ष्य क्या है, अवलोकन, परीक्षण व साक्षात्कार जब उनसे लिया गया, उनको फेस टू फेस जब बात करी गई, तब उनमें शब्द पहचान को लेकर के समस्याएं सामने आई। इस तरह से बात करेंगे। और तीसरा बिंदु, लिखित वर्तनी कार्यों में त्रुटियां पाई गई और इसका साक्ष्य क्या है, अभ्यास पुस्तिका का अवलोकन करने पर ये पाया गया कि जो जो उन्होंने लिख रखा है अभ्यास पुस्तिका कॉपी में, तो उनमें ज़्यादातर जो वर्ड लिखे हुए हैं उनमें उनको वर्तनी संबंधित अशुद्धियाँ पाई गई। चौथा बिंदु यहाँ पर देखिए, अभ्यास पुस्तिकाओं में अध्यापक द्वारा लिखित गलत वर्तनी के त्रुटियों को ठीक करने को लेकर के, तो ये भी अभ्यास पुस्तिका में पता लगा जब टीचर द्वारा भी कुछ गलतियाँ यहाँ पर हुई है, तो वो सारा पॉइंट्स आपको यहाँ पर चार पॉइंट्स मेजर कर देने हैं कि कहाँ कहाँ पर गलतियाँ मिली और उनके साक्ष्य आपको कहाँ पर मिले कि किस तरह से आपने गलती का पता लगाया, वो सारी बातें आपको यहाँ पर लिखनी है। इसके बाद में आगे आना है, यहाँ पे संभावित कारण हमने बात कर ही ली है, यहाँ पर थोड़ी मिसप्रिंट हुई है, इसको आपको स्किप कर दीजिएगा। आप यहाँ से इस वाले पूरे एरिया को आपको नहीं लिखना है, ये हमने पहले ऊपर सारणी में बात कर ली है। इसके बाद में आपको बिंदु डालना है क्रियात्मक अनुसंधान को लेकर के हम बात करने वाले हैं, जिसमें आपको ध्यान रखना है कि क्रियात्मक अनुसंधान का जो अभिप्राय है वह उन अनुसंधानों से है जिनका प्रमुख उद्देश्य शिक्षण संस्थाओं की व्यवहारिक समस्याओं को हल करने से संबंधित है। यहाँ पर देखिए आगे क्रियात्मक अनुसंधान के ऊपर विचार करने को लेकर के बात हो रही है, तो यहाँ पर आपको लिखना है कि शिक्षा के क्षेत्र में क्रियात्मक अनुसंधान के विचार सबसे पहले अमेरिका के कुछ शिक्षा शिक्षा शास्त्रियों द्वारा आरंभ किया गया था। इनमें प्रमुख रूप से लोबियर, वुडन, हेरिकन, स्टोफेन, कौर शामिल थे। तो इस तरह से आप ये नाम भी कुछ लिख दीजिएगा। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं और अगला बिंदु आता है क्रियात्मक अनुसंधान की परिभाषाओं को लेकर के। परिभाषा में आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि स्टोकेन कौर के अनुसार क्रियात्मक अनुसंधान की परिभाषा का अभिप्राय उस प्रतिक्रिया से है जिसके द्वारा अभ्यासकर्ता अपने निर्णयों तथा प्रतिक्रियाओं का पथ निर्देशन व मूल्यांकन करने के लिए अपनी समस्याओं का वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करने का प्रयत्न करते हैं। तो वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करने का प्रयत्न करना क्या कहलाता है, क्रियात्मक अनुसंधान कहलाता है। इस तरह से आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में आगे देखिए, अतः हम कह सकते हैं कि कार्यकर्ता द्वारा स्वयं की कार्य प्रणाली की समस्या का चयन करने से उसका वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करने व समस्या का जो समाधान ढूंढ करके वर्तमान क्रिया में उसको सुधार करने की प्रक्रिया को क्रियात्मक अनुसंधान कहते हैं। ये बातें कुछ आपको ध्यान में रखनी है। इसके बाद में आगे देखिए क्रियात्मक अनुसंधान की आवश्यकता को लेकर के आपको बिंदु ध्यान में रखने हैं। आवश्यकता में आपको यहाँ पर लिखना है कि कक्षा शिक्षण में प्रयोग में लाई जाने वाली शिक्षण विधियाँ प्रविधियों में सुधार करके परिवर्तन करना, शिक्षार्थियों में अध्ययन के प्रति रुचि अभिव्यक्ति का विकास करना, विभिन्न विषयों में दी जाने वाली गृह कार्य को रुचिकर बनाने का प्रयास करना ताकि छात्र गृह कार्य सदैव पूर्ण करके लावें। ये कुछ बिंदु आपको क्रियात्मक अनुसंधान की आवश्यकता में ध्यान रखने हैं। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। आगे अगला बिंदु आता है क्रियात्मक अनुसंधान के उद्देश्यों को लेकर के बात हो रही है। पहला उद्देश्य आता है विद्यालय की कार्य प्रणाली में सुधार करके विकास करना। दूसरा बिंदु है विद्यालय शिक्षक प्रधानाचार्य प्रबंधक में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करना ताकि वह अपनी समस्याओं का समाधान कर सके।
तीसरा बिंदु है शैक्षिक प्रशासन तथा प्रबंधकों को विद्यालय के कार्य प्रणाली में सुधार तथा परिवर्तन के लिए सुझाव देने के बारे में बात करी गई है। चौथा बिंदु है विद्यालय की कार्य प्रणाली को इस प्रकार से प्रभावशाली बनाया जाए ताकि छात्रों को अधिगम के लिए स्वस्थ स्वच्छ वातावरण मिल सके। ये कुछ बातें आपको यहाँ पर हैं। इसके बाद में अगला बिंदु आता है यहाँ पर अनुसंधान के अंतर्गत तत्कालीन प्रयोग पर बल देते हैं। और अगला बिंदु है इसके बाद में क्रियात्मक अनुसंधान के उत्पादन और उपभोक्ता दोनों ही क्या होते हैं, स्वयं शिक्षक उपभोक्ता और उत्पादन होता है, प्रधानाध्यापक होता है, निरीक्षक होता है और प्रबंधन होता है। ये सभी मिलकर के उत्पादन और उपभोक्ता होते हैं। इस तरह से यहाँ पर कुछ बिंदु आपको ये लिखने हैं। इसके बाद में अगला टॉपिक आता है इसके सोपानों को लेकर के। पहला सोपान है समस्याओं की पहचान करने के बारे में, दूसरा सोपान है समस्याओं को परिभाषित करने के बारे में, तीसरा सोपान है इसको समस्याएं जो भी हमें मिली है उनके कारणों का विश्लेषण करने के बारे में, चौथा सोपान है समस्याओं को दूर करने के लिए जो क्रियात्मक परिकल्पनाएं करेंगे उनका निर्माण करेंगे, परिकल्पनाओं का कि किस किस तरह से किस किस तरीके से हम इन समस्याओं को दूर कर सकते हैं, तो वो सारी परिकल्पनाएं तैयार होंगी। पांचवा सोपान है क्रियात्मक परिकल्पनाओं के परीक्षण का प्रारूप हम करेंगे। और छठा यहाँ पर सोपान है क्रियात्मक अनुसंधान कार्य योजना संबंधित निष्कर्ष हम निकालेंगे कि कौन सा तरीका है वो कारगर रहेगा जो अशुद्धियाँ जो भी हमारे को समस्या मिली है उस समस्याओं को दूर करने के बारे में। तो ये कुछ बिंदु हो गए सोपानों को लेकर के। इनके अंदर ही कुछ टॉपिक्स आपको यहाँ पर कुछ पॉइंट्स यहाँ पर मेंशन करने हैं, जिसमें पहला पॉइंट आता है कि भाषा शिक्षण में वर्तनी तथा उच्चारण संबंधित त्रुटि में सुधार के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अगला बिंदु है विद्यालय तथा कक्षा में अनुपस्थित रहने वाले तथा विद्यालय में विलंब से आने वाले विद्यार्थियों शिक्षार्थियों की समस्या के समाधान के लिए। अगला बिंदु है परीक्षाओं में कक्षा शिक्षण की नकल की प्रवृत्ति को समाप्त करने के लिए। इसके बाद में लास्ट बिंदु आता है यहाँ पर समायोजित छात्रों के व्यक्तिगत एवं विचार विद्यालय से संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए। तो ये कुछ बिंदु आपको यहाँ पर सोपानों के अंतर्गत मेंशन करने हैं। इसके बाद में अगला टॉपिक आता है विशेषताओं को लेकर के क्रियात्मक अनुसंधान की प्रमुख विशेषताएं, जिसमें आपको यहाँ पर पहला बिंदु डालना है क्रियात्मक अनुसंधान में विद्यालय की समस्याओं का विधि पूर्वक अध्ययन किया जाता है। दूसरा बिंदु है इसमें अनुसंधानकर्ता विद्यालय के शिक्षक, प्रधानाध्यापक, प्रबंधक और निरीक्षण निरीक्षक होते हैं। निरीक्षक करना है यहाँ पर, निरीक्षण नहीं है। इस अनुसंधान का प्रमुख जो उद्देश्य है वो विद्यालय की कार्य प्रणाली में संशोधन करके सुधार लाना है। अगला बिंदु है क्रियात्मक अनुसंधान समाप्ति और संपादित करने में शिक्षक, प्रधानाध्यापक, प्रबंधक आदि वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाते हैं। यहाँ पर ये बिंदु कुछ हो गए। इसके बाद में अगला बिंदु देखिए, क्रियात्मक अनुसंधान में विद्यालय की सभी समस्याओं का व्यक्तिगत ढंग से अध्ययन किया जाता है। क्रियात्मक अनुसंधान में छात्रों में होने वाली कमियों को प्रदर्शित करते हैं। क्रियात्मक अनुसंधान में छात्रों की शिक्षा के क्षेत्र में जो प्रगति हो रही है उसके नए नए कदम उठाए जाते हैं। तो ये सारे बिंदु आपको यहाँ पर मेंशन करने हैं। इसके बाद में एक सारणी भी आपको बना देनी है जिसमें क्रियाओं को लेकर के बात करी गई है, जो परिकल्पनाएं हमने बनाई थी तो उसको कैसे कैसे आपको विद्यार्थियों के ऊपर लागू करेंगे, तो उस बारे में आपको क्रियाएं लिखनी है, विधि लिखनी है, सामग्री क्या काम आई और अवधि कितने टाइम पीरियड के बीच में रही। इसमें देखिए पहला बिंदु, हिंदी विषय में किए जा सकने वाले लिखित कार्यों की सूची तैयार आप करेंगे और सहयोगियों से विचार विमर्श करेंगे। पाठ्यक्रम, पाठ्यपुस्तक आप यहाँ पर लेंगे और दो सप्ताह का समय अवधि।
दूसरा बिंदु, अनुसंधान हेतु लिखित कार्यों का चयन करेंगे, जिसमें शिक्षण अधिगम क्रियाकलापों की विवेचना आप करेंगे और समय सारणी यहाँ पर रहेगी और दो सप्ताह का काम रहेगा। तीसरा बिंदु, चयनित लिखित कार्यों को एक एक करके देखेंगे, सहयोगियों से विचार करेंगे इस बारे में और समय सारणी बना करके दो सप्ताह में ये काम रहेगा। इसके बाद में चौथा बिंदु है, परिकल्पना से अभिव्यक्ति सुझावों को क्रियान्वित करेंगे, सहयोगियों से विचार विमर्श करेंगे और समय सारणी बना करके दो सप्ताह का ये इस तरह से आपको ये कुछ सारणी बना देनी है। इसके बाद में अगला बिंदु आता है कि जो सारणी बनाई आपने, सारणी बना करके ये जो जो काम हुआ आपने जो एक तो पहले क्या किया, कुछ कुछ अलग अलग परिकल्पनाएं बनाई कि समस्या का समाधान कैसे होगा, फिर एक अच्छी परिकल्पना आपने चूज कर ली, फिर उसी के ऊपर काम किया, उसको लागू किया, फिर उसके क्या रिजल्ट आए वो आपको परिणाम में लिखना है कि कितना निवारण को लेकर के आपने जो परिकल्पना चूज करी थी तो वो कितनी कारगर रही, उसका परिणाम आपको यहाँ पर लिखना है। तो यहाँ पर लिखना है कि परिकल्पना में वर्णित सुझावों में वर्तनी संबंधित जो अशुद्धियाँ थी उनको कमी लाई गई और कमी लाने में हम सफल रहे। क्रियात्मक अनुसंधान करने के बाद में छात्र पहले की अपेक्षा अब कम गलतियाँ कर रहे हैं, तो अच्छी विधि हमने अपनाई। कुछ छात्र अब बिल्कुल भी अशुद्धियाँ नहीं कर रहे हैं, तो अतः क्रियात्मक अनुसंधान की जो ये परिकल्पना है इसको स्वीकार किया जा सकता है। इसके बाद में निष्कर्ष आपको यहाँ पर मेंशन करने हैं कि क्रियात्मक अनुसंधान के उपरोक्त वर्णित सोपानों के अनुसार अनुसरण से प्राप्त परिणाम अवलोकन से स्पष्ट है कि प्रथम परिकल्पना के रूप में प्रस्तुत सुझावों को लागू करने पर छात्रों के द्वारा की जाने वाली हिंदी विषय में अशुद्धियाँ हैं, इनको दूर करने के लिए प्रभावी रूप से स्वीकार इनको किया जा सकता है। तो ये निष्कर्ष हमने निकाला। इसके बाद में आगे आपको यहाँ पर सुझाव देने हैं कि और क्या-क्या आप इसमें सुधार कर सकते हो और क्या-क्या इसमें चेंजेस करने चाहिए, बदलाव करने चाहिए, तो वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं कि यदि प्रथम परिकल्पना के बाद में परिणाम नहीं आते हैं, सकारात्मक परिणाम नहीं आते हैं, तो फिर दूसरी या फिर तीसरी इस प्रकार से आगामी परिकल्पनाओं के द्वारा आप परीक्षण कर कर करके प्रयोग कर सकते हैं। तो ये कुछ सुझाव आपको यहाँ पर दे देने हैं और इस तरह से आपकी ये वाली डायरी कंप्लीट होती है, क्रियात्मक अनुसंधान डायरी कंप्लीट होती है। और उसके बाद में आप नीचे प्रिंसिपल सर के यहाँ पर सिग्नेचर करवा करके मोहर लगवा लेंगे स्कूल की। तो इस तरह से आपकी ये क्रियात्मक अनुसंधान डायरी कंप्लीट होती है। ऑफिशियल चेक करवाई हुई डायरी है तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। सेम टू सेम अगर आपके कॉलेज में कोई भी चेक नहीं होती है डायरियाँ, ऐसे फॉर्मेलिटी के तौर पर होता है, तो आप सेम टू सेम कॉपी कर सकते हैं। अगर आपके कॉलेज में थोड़ी सी स्ट्रिक्ट अगर डायरियाँ चेक होती हैं तो कोशिश करना है एक अलग टॉपिक लेकर के सेम फॉर्मेट में आपको बना देनी है। ज़्यादातर चीज़ें आपने देखा कि सेम सेम सारा कुछ लिखना होता है। हिंदी की वर्तनियों से संबंधित बातें कुछ कुछ जगह पर ही हुई है, बाकी सब जगह पर बदलाव परिकल्पनाओं को लेकर के हमने बात करी है कि कैसे किस तरह से सुधार किया जा सकता है उस बारे में। उम्मीद है आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में दूर हो गए हैं। कोई भी डाउट्स समस्याएं आपकी अगर रहती है तो कमेंट करिएगा, कमेंट का रिप्लाई देकर के आपके डाउट्स को दूर करने की कोशिश करूंगा। इस वीडियो से अगर आपकी डायरी बनाने में थोड़ी भी मदद हुई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें, उनकी भी डायरी बनाने में मदद करें और चैनल पर नए हैं तो डीएलएड से जुड़ी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।